हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। फ्रेंड्स, आज हम यूज़ करने वाले हैं साड़ी। तो जो ओल्ड पैटर्न की साड़ी है उसका यूज़ करके हम दो आइडिया बनाएंगे जो बहुत ही यूज़फुल है। तो ये देखिए, ये शिफॉन की साड़ी थी जिसका हम यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, तो मैं यहाँ से ये पल्लू का जो पार्ट है वो अलग कर रही हूँ। ऐसे हम कर लेंगे दो पार्ट में इसे डिवाइड, ठीक है। तो हम आज इस पल्लू का ही यूज़ करेंगे। तो फॉर्म और नॉन वन मैंने इसी के नाप से कट किया है। और अगर आपके पास नॉन वन नहीं है तो कोई बात नहीं है, आप यहाँ पे कॉटन का कपड़ा यूज़ कर सकती हैं और ऐसे क्विल्ट कर लीजिए, ठीक है। बड़े बड़े हम क्विल्ट करेंगे जिससे हमें बोर नहीं होगी और फटाफट से हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए इस 44 इंचेस है और चौड़ाई है 19 इंचेस, ये जो मेन पार्ट है हमारा वो। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए इस तरीके से आपको मार्क कर लेना है 16 इंचेस पे। जैसे मैं मार्क कर रही हूँ वैसे बहुत ही इजी है और आपको यकीन मानिए बहुत ही यूज़फुल लगेगा। तो जहाँ पे हमने 16 इंचेस पे मार्क कर लिया है, अब आपको क्या करना है, ऐसे रखिए और देखिए मार्क किया है और सेंटर में कितना नाप आ रहा है, तो 11 इंचेस आ रहा है, आप देख सकते हो। तो अब आपको क्या करना है, एक बॉर्डर कट करना है, साड़ी का ही हम कट करेंगे। तो 11 इंचेस इसकी हमने लंबाई ले ली है 11 बाय 51 इंचेस का। और अब हम 51 इंचेस की जिप लेंगे। देखिए ये बड़ी सी जिप ले लेनी है और इसे ना आपको यहाँ पे ऐसे उल्टा रखना है और सीधा स्टिच कर लेना है। स्टिच करने के बाद आप यहाँ पे प्रेस स्टिच कर लीजिए, जिससे फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आएगी। अगर आप सीख रहे हो तो इस तरीके की चीज़ें सीखिए जिससे वो आप घर में भी काम आएगी और आपके पैसे भी बहुत बचेंगे। तो अब हम जिप के अंदर ऐसे रनर डाल देंगे। और फ्रेंड्स, मुझे पता है आपको वीडियो बहुत ही अच्छा लगा है, फिर भी लाइक करना भूल जाते हो, तो मैं आपको याद कर रही हूँ, प्लीज़ लाइक कर देना। अब हमने जो बॉर्डर रेडी किया है वो सेंटर में जहाँ पे हमने मार्क किया है वहाँ पे ऐसे रखिए सेंटर में उल्टा और स्टिच कर लीजिए। यहाँ पे स्टिच करने के बाद इसे ऐसे पकड़ते जाइए, यहाँ से देखिए आप पिन भी लगा सकते हैं इस तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ। अगर आप सीख रहे हो नहीं तो डायरेक्ट भी आप कर सकते हैं, ऐसे ज़रूरी नहीं है कि आपको ऐसे ही करना है। पिन लगा के इजीली हो जाएगा आपको, बस ध्यान रखना है कि पिन हमें नीडल में आनी नहीं चाहिए। इस तरीके से पूरे राउंड में आपको स्टिच कर लेना है। देखिए यहाँ पे हमने स्टिच कर लिया। अब ना ये जो बॉर्डर है ना इसे ऐसे ऐसे रखिए और यहाँ पे स्टिच कर ले, यहाँ पे हो गया, ठीक है। अब ऊपर का पार्ट अटैच कर लीजिए, पूरे राउंड में आपको ऊपर का पार्ट अटैच करना है, ठीक है।
यस, ये हमारा पूरा organiser रेडी है, लेकिन एक काम इसमें बाकी है, क्या है? तो इसे खोलिए और फिर देखिए यहाँ पे फिनिशिंग हमें करनी है, तो यहाँ से देखिए इस तरीके से कम मेहनत में इस तरीके से वन फिंगर जितनी जगह छोड़ते हुए टॉप स्टिच कर लीजिए। पूरे में जहाँ जहाँ हमें दिख रहा है वहाँ पे आपको टॉप स्टिच करनी है ऐसे। आप देख सकते हो बहुत ही फिनिशिंग से मार्केट जैसा, मार्केट में भी इतना बड़ा तो नहीं मिलेगा, बहुत सारे इसमें ब्लैंकेट रह जाते हैं, साड़ियाँ तो बहुत ही रह जाती हैं। तो ये हो गया। और सेकंड आइडिया की तरफ हम जाएंगे, तो ये जो साड़ी है उसका हम रीयूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैंने इस साड़ी में से छोटा सा पार्ट कट किया है और इसी के नाप से नॉन वन कट किया है और इसका नाप है थर्टी बाय इलेवन इंचेस। अब हमें इसे स्टिच करके जोड़ देना है। आप पीछे कॉटन का कपड़ा भी लगा सकते हैं, दोनों साइड सेम कपड़ा अटैच किया। फिर फाइव इंचेस पे हमें यहाँ पे मार्क कर लेना है, ठीक है। ये हो गया। अब फिर से फाइव इंचेस पे मार्क कीजिए और यकीन मानिए ये भी बहुत ही काम की चीज़ है। आप जब इसे बनता हुआ देखेंगे तब आपको लगेगा यार ये तो बनाना ही चाहिए। अगर इसे बेचना चाहते हो तो आप इसे बना के बेच भी सकते हो, बहुत पैसे कमा सकते हो। मतलब ऐसा organiser सबको चाहिए। तो उसके बाद मैंने फोर पीसेस ऐसे कट कर लिए हैं जिसका नाप है फाइव बाय फाइव इंचेस। और इसे ना आपको इस तरीके से फोल्ड करना है और क्या करना है, यहाँ पे ऐसे क्रॉस में लाइन कर लीजिए और कट लगा लीजिए। तो ऐसे हमने फोर पार्ट कट की हैं, इसे ट्रायंगल शेप दे दीजिए। तो फोर ट्रायंगल शेप हमने कर लिए। अब आपको क्या करना है, ट्रांसपेरेंट सीट ले लेनी है, वो कोई भी ले सकते हैं, आपको स्टेशनरी की दुकान पे इजीली मिल जाएगी। तो अब ना नाप लेना है हमें, ये जो पार्ट है उसका तो हमने इलेवन बाय इलेवन इंचज़ का लिया है और देखिए ये जो हमने ट्रायंगल शेप लिया था उसी के नाप से हमें कट करना है, ऊपर का नाप लेना है और इसे सेंटर से कट करके जिप अटैच कीजिए। इस तरीके से जिप को स्टिच करें, फिर करें प्रेस स्टिच। देखिए अगर आप सीख रहे हो और ट्रांसपेरेंसी नहीं मिल रही और आप ऐसे सैड हो जाते हैं कि नहीं नहीं बनेगा, तो आप कपड़े से बना सकते हैं इसी तरीके से। तो हमने फोर पार्ट ऐसे डिवाइड किए। अब जब जिप है वहाँ पे ऐसे रखिए और इसे स्टिच कर लीजिए दोनों साइड से। तो ये देखिए यहाँ पे ये सारे पार्ट हमने रेडी कर लिए हैं। उसके बाद आपको ये सीधा करना है और यहाँ पे जहाँ पे हमने मार्क किया था वहाँ पे ऐसे रखना है। यहाँ से लेके आपको ऐसे पूरे राउंड में स्टिच करके अटैच करना है, ठीक है। ये हो गया। अब दूसरा पार्ट उसके पीछे लगाइए। वन बाय वन आपको सारे पार्ट अटैच करने हैं। ये देखिए, और ये हमारा organiser रेडी है। और अब हम क्या करेंगे, ये साड़ी की लेस जो थी वो हमने ले ली है, साइड में हम इस तरीके से फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में अटैच करेंगे। देखिए कितनी प्यारी लग रही है ना। अब कोई भी यहाँ पे अटैच करने के बाद कोई भी हैंडल ले लीजिए, लेस को ऐसे फोल्ड करें दोनों साइड और मैंने यहाँ पे ये हैंडल ले लिया है, हैंगर, और इसे इस तरीके से फोल्ड करके यहाँ पे हम स्टिच कर लेंगे। और देखिए सारी चीज़ें हमारी अच्छे से रहेगी। आप इसे कबोर्ड में रख सकते हैं, बाथरूम एरिया में भी रख सकते हैं। तो दोनों आइडिया आपको कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत।